हेलो दोस्तों, आप सब लोगों का एक नई वीडियो में हार्दिक स्वागत है। आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं 1.6। ठीक है, तो 1.6 में पहला प्रश्न दिया गया है, इसमें फाइंड करना है वैल्यू। पहला प्रश्न है 64 की पावर जो है वन अपॉन टू है। तो यहाँ पर 64 जो लिखा है इसे हम एलसीएम के माध्यम से सॉल्व करेंगे। पहले नंबर पर पावर बनाएंगे और इसे सिंपलेस्ट फॉर्म में कन्वर्ट करना है। टू थ्री जा सिक्स, टू टू जा फोर, टू वन जा टू, टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू एट जा सिक्सटीन, टू फोर जा एट, टू टू जा फोर। तो टू की पावर देखेंगे कितनी आ रही है, यहाँ पर सिक्स आ रही है। तो यहाँ पर ऐसे लिखेंगे टू की पावर सिक्स, और पहले से वन अपॉन टू इसकी पावर दी गई थी तो वन अपॉन टू। ठीक है, उसके बाद क्या करेंगे, टू की पावर सिक्स और इस ब्रैकेट को हटाएंगे, यहाँ पर हम मल्टीप्लाई का साइन लगा देंगे। अब इस तरीके से इसे सॉल्व कर सकते हैं। टू वन जा टू, टू थ्री जा सिक्स। ठीक है, तो ऐसे काट देंगे तो फाइनली आंसर जो इसका बनेगा टू की पावर थ्री। ठीक है, तो अब टू की पावर थ्री है यहाँ पर, तो टू को हम थ्री टाइम लिख लेंगे इस तरीके से। टू टू जा फोर, फोर टू जा एट। फाइनली आंसर इसका कितना आएगा, एट आ गया। क्वेश्चन नंबर टू है, इसमें दिया गया है थर्टी टू, थर्टी टू की पावर है वन अपॉन फाइव। ठीक है, तो थर्टी टू को भी उसी तरीके से सॉल्व करेंगे। टू वन जा टू, टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू एट जा सिक्सटीन, टू फोर जा एट, टू टू जा फोर। तो टू की पावर यहाँ पर फाइव आई है, तो यहाँ पर लिखेंगे टू की पावर फाइव और इसकी सब पावर दी गई थी ऊपर इतनी। ठीक है, तो टू की पावर फाइव लिख के ब्रैकेट को हटाएंगे, मल्टीप्लाई का साइन लगाएंगे, फाइव वन जा फाइव, फाइव वन जा फाइव। तो फाइनली आंसर कितना आ गया इसका, टू आ गया। थर्ड वाला, तो इसमें दिया गया है वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव। ठीक है, इसकी सब पावर दी गई है वन अपॉन थ्री। ठीक है, तो वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव को उसी तरीके से सॉल्व करेंगे, फाइव से देखेंगे, फाइव टू जा टेन और फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, फाइव वन जा फाइव। तो फाइव की पावर यहाँ पर देखेंगे कितनी हो गई, फाइव की पावर हो गई हमारी थ्री। ठीक है, और इसके ऊपर सब पावर लगी हुई है कितनी, वन अपॉन थ्री। तो ब्रैकेट को हटाएंगे तो कितना आ जाएगा, वन अपॉन थ्री। तो थ्री वन जा थ्री कट गया, तो आंसर कितना आ गया, फाइव।
1.6 का दूसरा प्रश्न दिया गया है, इसमें भी वैल्यू फाइंड करनी है, ठीक है। इसमें से पहला प्रश्न ले रहे हैं, नाइन की पावर है थ्री अपॉन टू, तो नाइन को हम सिंपलेस्ट फॉर्म में लिखेंगे पावर के रूप में, यानी कि बनाएंगे तो थ्री थ्री जा नाइन, ठीक है। तो थ्री की पावर कितनी यहाँ पर हो गई है, दो हो गई है, तो थ्री की पावर यहाँ पर टू लिख लेंगे और इसकी एक पावर दी गई है थ्री अपॉन टू, ठीक है। ऐसे लिखने के बाद ब्रैकेट को हटा देंगे तो टू हो गया, मल्टीप्लाई थ्री की power three upon two, two one जा टू, टू वन जा टू, तो थ्री की पावर थ्री बन गया यहाँ पर, three into three into three, तो थ्री थ्री जा नाइन और नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन। इसका दूसरा प्रश्न है यहाँ पर थर्टी टू, थर्टी टू की पावर है टू अपॉन फाइव, ठीक है। तो थर्टी टू को जब सॉल्व करेंगे तो टू वन जा टू, टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू एट जा सिक्सटीन, टू फोर जा एट, टू टू जा फोर, टू की पावर कितनी आ गई फाइव, तो डायरेक्ट लिख लेते हैं यहाँ पर है टू की पावर फाइव और इसकी एक पावर दी गई है ऊपर टू अपॉन फाइव, तो टू की पावर फाइव मल्टीप्लाई टू की पावर फाइव, फाइव वन जा फाइव, फाइव वन जा फाइव, तो टू की पावर कितना हो गया यहाँ पर टू हो गया, ठीक है। तो इसे स्क्वायर के रूप में है टू टू जा फोर, तो फाइनली आंसर कितना आ गया फोर। इसका अगला प्रश्न है यहाँ पर दिया गया है तीसरा, सिक्सटीन की पावर यहाँ पर थ्री अपॉन फोर, तो सिक्सटीन को सॉल्व कर लेंगे, टू एट जा सिक्सटीन, टू फोर जा एट, टू टू जा फोर, टू वन जा टू, तो टू की पावर कितनी हो गई फोर हो गई, तो यहाँ पर लिख लेंगे टू की पावर फोर, थ्री अपॉन फोर हो गया, तो टू की power four multiplied by three upon four, four one जा फोर, फोर वन जा फोर, तो टू की पावर थ्री हो गई, ठीक है। इसे विस्तारित रूप में लिखेंगे, ठीक है। तो two into two into two हो गया, तो टू टू जा फोर, फोर टू जा एट, तो फाइनली इसका आंसर कितना आ गया एट आ गया। क्वेश्चन नंबर फोर, इसमें दिया गया है वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव की पावर है माइनस वन अपॉन थ्री, तो वन हंड्रेड ट्वेंटी फोर को हम सॉरी वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव को हम सिंपलेस्ट फॉर्म में बनाएंगे, यानी पावर के रूप में बनाएंगे, ठीक है। तो फाइव टू जा टेन और फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, फाइव वन जा फाइव, तो इस तरीके से आ गया फाइव की पावर थ्री। तो फाइव की पावर कितनी थ्री हो गई और इसकी एक पावर ऊपर दी गई है पहले से ऑलरेडी है, तो माइनस वन अपॉन थ्री हो गया। तो पावर को हम ओपन कर देंगे इस तरीके, माइनस वन अपॉन थ्री, तो थ्री वन जा थ्री, थ्री वन जा थ्री, तो इस तरीके से फाइव की पावर कितनी आई माइनस वन, ठीक है। तो माइनस वन है तो इसको ऐसे लिख सकते हैं वन अपॉन फाइव, ये हमारा आंसर होगा। तीसरा क्वेश्चन है, इसमें सिंप्लीफाई करना है, ठीक है, तो करेंगे सिंप्लीफाई। तो इसका पहला प्रश्न दिया गया यहाँ पर है, टू की पावर है टू अपॉन थ्री मल्टीप्लाई किया जा रहा है टू की पावर वन अपॉन फाइव से। बेस सेम होने के कारण तो बेस इसमें से एक ले लेंगे और पावर को हम ऐड कर देंगे, तो टू अपॉन कितना हो जाएगा थ्री, और यहाँ पर कितना दिया है वन अपॉन फाइव, तो two upon three plus one upon five, ये डिफरेंट है यहाँ डिनोमिनेटर, तो क्या करेंगे इन दोनों का मल्टीप्लाई कर देंगे, फाइव थ्री जा फिफ्टीन और फाइव टू जा टेन, थ्री वन जा थ्री, तो हो गया हमारा थर्टीन अपॉन फिफ्टीन। तो टू की पावर कितना आ जाएगा थर्टीन अपॉन फिफ्टीन, तो ये इसका राइट आंसर होगा। Question number two, one upon three की पावर थ्री और इसकी सब पावर दी गई है सेवन। ठीक है, तो इसको सबसे पहले हम ओपन करेंगे, इसके इस पर भी पावर बनाएंगे, ये वाली पावर जो है, ठीक है, तो इसको पहले ओपन करेंगे तो इसकी पावर हो गई सेवन और थ्री की पावर थ्री और इसके ऊपर भी पावर हो गई हमारी सेवन। ठीक है, तो इस तरीके से हम ओपन करेंगे, फिर वन को हम ऐसे ही लिख लेंगे और ये यहाँ पर जो पावर है थ्री की पावर थ्री, तो इन दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे, सेवन थ्री जा कितना हो जाएगा ट्वेंटी वन, तो थ्री की पावर हो जाएगी ट्वेंटी वन। ठीक है, तो इसको अगर सिंपल फॉर्म में लिखें तो आ जाएगा थ्री की पावर माइनस ट्वेंटी वन। तीसरा प्रश्न दिया गया है इलेवन की power one upon two, eleven की पावर वन अपॉन फोर। ठीक है, तो यहाँ पर दिया गया है इलेवन की पावर वन अपॉन टू और इधर दिया गया है वन अपॉन फोर। ठीक है, तो यहाँ पर देखेंगे बेस बेस जब सेम है तो क्या करेंगे, ठीक है, तो पहली वाली पावर से दूसरी वाली पावर को माइनस कर देंगे, तो वन अपॉन टू माइनस, ठीक है, तो ये संख्या जाएगी माइनस में हो जाएगी, तो वन अपॉन फोर। अब इन दोनों को हम अलग से सॉल्व कर लेते हैं, one upon two minus one upon four, अलग अलग है तो फोर टू जा कितना हो जाएगा एट, और फोर वन जा फोर और टू वन जा टू हो जाएगा, तो कुल मिलाकर आ गया टू। दोस्तों यहाँ पर हमने फोर रख दिया था, ठीक है, तो फोर नहीं यहाँ पर एट होगा, तो वन अपॉन कितना हो जाएगा टू वन जा टू, टू फोर जा एट, यानी वन अपॉन फोर यहाँ पर आंसर आएगा। ठीक है, तो वन अपॉन फोर, तो वन अपॉन फोर होगा तो यहाँ पर इसका आंसर चेंज हो जाएगा eleven, one upon four answer इसका हो जाएगा। ठीक है, क्योंकि यहाँ पर एट था ना, मैंने फोर रख दिया था इसलिए वन अपॉन टू आ गया था। तो अब जब एट हो जाएगा, जो एट है यहाँ पर, ठीक है, टू इधर से बच गया, तो इस तरीके से इलेवन की पावर वन अपॉन फोर हो जाएगा। इसका चौथा प्रश्न दिया गया है सेवन की power one upon two multiplied by eight, eight की पावर वन अपॉन टू। तो यहाँ पर देख रहे हैं कि इसका बेस जो है डिफरेंट है, पावर सेम है, तो बेस डिफरेंट है, ठीक है, पावर सेम है। जो पावर सेम है वो कॉमन कर देते हैं, बाकी को हम मल्टीप्लाई कर देते हैं। सेवन इंटू एट हो जाएगा और वन अपॉन टू, तो सेवन और एट का मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा फिफ्टी सिक्स। तो फिफ्टी सिक्स की पावर कितनी हो जाएगी, वन अपॉन टू।